नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और कॉलेजियम व्यवस्था, कॉलेजियम से जजों की नियुक्ति को लेकर हाई कोर्ट से चलता हुआ यह विवाद सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट के जजों के फैसले से हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की परेशानी बढ़ी। जिस तरीके से कहा गया कि कॉलेजियम व्यवस्था में हाई कोर्ट के जज अकेले निर्णय नहीं ले सकते, बल्कि उनको पूरे कॉलेजियम को कॉन्फिडेंस में लेना पड़ेगा। और इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट पर भी सवाल उठे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो यही उठ रहा है कि आखिरकार जजों की नियुक्ति को लेकर ये जजों का कॉलेजियम इतना परेशान क्यों रहता है? क्योंकि इस सुनवाई के दौरान कुछ और बड़ी-बड़ी बातें कही गई, ऐसे कॉन्फिडेंशियल मैटर उठा जिसको लेकर दो जजों की बेंच सुप्रीम कोर्ट की, यानी कि जस्टिस ऋषिकेश राय और दूसरे जस्टिस पीके मिश्रा, इन दोनों की बेंच में सुनवाई हो रही थी। सुनवाई भी ऐसी वैसी नहीं, बल्कि दो जजों की नियुक्ति को लेकर, दो जज जो कि डिस्ट्रिक्ट जज थे उनको हाई कोर्ट का जज नियुक्त किया गया था, लेकिन नियुक्ति से पहले ही विवाद हो गया। मामला हिमाचल प्रदेश का है और दो साल पहले का है। दिसंबर 2022 से यह मामला चल रहा है, जबकि हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के कॉलेजियम ने दो डिस्ट्रिक्ट जजों को हाई कोर्ट के जजशिप ऑफर किया था, यानी कि उनका प्रमोशन हुआ था। वो दो जज चिराग भानु सिंह और दूसरे अरविंद मल्होत्रा थे। इन दोनों डिस्ट्रिक्ट जज को हाई कोर्ट में प्रमोट किया गया, लेकिन कॉलेजियम की इस फैसले को लेकर विवाद चला गया और इन दोनों के हाई कोर्ट के जस्टिस का मामला अटक गया, जिसके कारण विवाद धीरे धीरे पैदा होता हुआ सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। पहले सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई 2023 में एक ऑर्डर पास किया कि नहीं नहीं, ये कॉलेजियम के जो रिकमेंडेशन है उस पर फिर से विचार किया जाए और इसमें high court, Himachal high court के चीफ जस्टिस को निर्देश दिया गया कि इस पर फिर से विचार करें। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब ये बातें कही तो उसके बाद हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को लगा कि ये मुझे करना है, कॉलेजियम को नहीं करना है। उन्होंने दो अन्य जजों की नियुक्ति के लिए रिकमेंडेशन दे दिया। फिर दो जज जो पहले से डिस्ट्रिक्ट जज से हाई कोर्ट के जज बनने वाले थे, उन दोनों को परेशानी होने लगी। उन्होंने कहा सीनियरिटी को ध्यान में नहीं रखा गया है, हम इसे स्वीकार नहीं कर सकते। मतलब high court collegium versus supreme court के कॉलेजियम, इन दोनों के बीच विवाद क्यों हुआ? क्योंकि जजों की नियुक्ति करनी है और जजों की नियुक्ति पर ये जो कॉलेजियम के पूरा प्रभाव है, इसको लेकर सवाल कई सालों से उठ रहे हैं और इस पर तो सरकार ने भी बार-बार कहा है एनजेएसी लाना चाहिए, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को कम से कम इसके आधार पर प्रतिस्पर्धा होगी। जजों की नियुक्ति ये कॉलेजियम के रिकमेंडेशन के अनुसार नहीं होना चाहिए। दुनिया में एकमात्र देश हिंदुस्तान है जहां जज की नियुक्ति जज ही करते हैं। प्रभावी ऐसा रहता है कि एक दूसरे से प्रभावित होते हैं और फिर जजों की नियुक्ति का क्रम ऐसा चलता है कि यहां पर भी परिवारवाद हावी रहता है। अभी तो सीजेआई चंद्रचूड़ के पिता भी जज ही थे और वो भी जज हैं, एक दो नहीं, सुप्रीम कोर्ट में तो ऐसे कम से कम 14-15 जज हैं जिनके पिता भी जज रहे हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में। जस्टिस खन्ना, उनके पिता भी दिल्ली हाई कोर्ट के जज रहे। ये एक दो नहीं, कई उदाहरण हैं, लेकिन फिर भी इस परिवारवाद के खिलाफ बात चलते हुए भी अभी सुप्रीम कोर्ट इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि कॉलेजियम के साथ कोई छेड़छाड़ हो। एनजेएसी बिल को रोक दिया गया, नहीं, हम ही कॉलेजियम के तहत ही किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज की नियुक्ति करेंगे, किसी वकील को हाई कोर्ट में जज बनाएंगे, किसी नीचे के जज यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज को हाई कोर्ट में प्रमोट करना होगा तो भी उसके लिए कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं होगा, उनके लिए कोई निर्धारित मानक नहीं होंगे, बल्कि तीन जज बैठकर ये तय कर लेंगे कि कौन से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज को हाई कोर्ट में पहुंचना है, कौन से हाई कोर्ट के जज को सुप्रीम कोर्ट में पहुंचना है, ये कॉलेजियम व्यवस्था तय कर लेगी। इसी बात को लेकर कंट्रोवर्सी हुई और ये दोनों जज पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुनवाई इसकी फिर से शुरू हुई और फिर ये जस्टिस ऋषिकेश राय और जस्टिस पी के मिश्रा की बेंच में सुनवाई चली। उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि हाई कोर्ट का सीजे, चीफ जस्टिस, ये तय नहीं करेंगे कि किन जजों की नियुक्ति होनी चाहिए, ये कलेक्टिव व्यवस्था होनी चाहिए, मतलब कॉलेजियम का रिकमेंडेशन चाहिए। हाई कोर्ट के तीन जजों को मिलाकर जो कॉलेजियम बना हुआ है, ये तीनों जज मिलकर तय करेंगे, कोई एक जज नहीं, chief justice of high court ये तय नहीं करेंगे। और उसके साथ दो तीन और बातें हुई जिसमें कॉन्फिडेंशियल मैटर की बात हुई कि आप जो चर्चा करते हैं कॉलेजियम के अंदर, जिन बातों की चर्चा होती है, किसी जज के ऊपर चर्चा होती है, रिकमेंडेशन जो भेजे जाते हैं वो बड़ा कॉन्फिडेंशियल है, इसको बाहर नहीं आना चाहिए। आप लोगों को भी ये ध्यान रखना चाहिए कि कौन-कौन से मसले बाहर आए और कौन से नहीं आए। यही बात तो सरकार ने कही थी सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम को, और ये मसला तब उठा था जब कई जजों की नियुक्ति कंट्रोवर्शियल तरीके से हो रही थी और उसमें आईबी की रिपोर्ट आई थी और उसी रिपोर्ट के आधार पर सरकार की तरफ से कहा गया था कि देखिए, जिन जजों की नियुक्ति आप कर रहे हैं उनके बारे में कुछ नई जानकारी मिली है और ये जानकारी हमारे अनुकूल नहीं है। जैसे जस्टिस बी एन कृपाल के बेटे सौरभ कृपाल की नियुक्ति होनी थी दिल्ली हाईकोर्ट के जज के तौर पर और सरकार को यह जानकारी मिली कि वो एक गे हैं और उनका गे पार्टनर जो है वो स्वीडिश है। ऐसे में विदेशी पार्टनर वाले व्यक्ति को जजशिप कैसे दिया जा सकता है, क्योंकि उनके ऊपर कंट्रोवर्शियल मामले आ सकते हैं। जजों के पास कई ऐसे कॉन्फिडेंशियल मामले आते हैं जो बाहर नहीं जाना चाहिए सरकार को लेकर। जैसे अगर इलेक्टोरल बॉन्ड पर चर्चा हो रही है तो फिर ये बंद लिफाफे में कुछ डॉक्यूमेंट दिए जाते हैं। जैसे राफेल के ऊपर सुनवाई हो रही थी तो सुप्रीम कोर्ट में यह मांगा गया कि राफेल का टेंडर जैसे लाया गया था वो सार्वजनिक तो नहीं होगा, लेकिन बंद लिफाफे में सरकार को इसके सबूत देने पड़ेंगे। सरकार ने दिए और उसके बाद जजों ने उसको देखा और वहीं पर मामले का निपटारा किया गया। लेकिन जजों के पास तो वो सबूत है, वो जानकारी है, कॉन्फिडेंशियल मैटर पर इन जजों के पास जानकारी होती है और वो लीक हो गया तो देश की सुरक्षा व्यवस्था के साथ खिलवाड़ हो जाएगा। इसलिए जब सरकार ने कहा था कि कुछ कॉन्फिडेंशियल चीजों को अपने पास रखिए, कंट्रोवर्सी मत पैदा कीजिए, तो सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने सरकार से ही सवाल उठाना शुरू कर दिया कि ये हमारे नियम के खिलाफ है, हमने रिकमेंडेशन किया है तो हमने इन बातों पर चर्चा की है कि कैसे कौन से जज जो जिसे रिकमेंडेशन किया जा रहा है वो पहले वकील थे तो कौन से मसले हैंडल करते थे, और उनके कॉन्फिडेंशियल शपथ के आधार पर हम तय कर लेंगे कि वो किसी भी जानकारी को लीक नहीं कर सकते। ये इनका विश्वास था, लेकिन सरकार ने कुछ मामले अटका दिए तो इन लोगों की परेशानी बढ़ गई। अब इसी तरह से हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ऑर्डर तो दिया गया है, लेकिन समस्याएं यहीं खत्म नहीं हुई है। सुप्रीम कोर्ट में जब इस पर चर्चा चल रही थी, बहस हो रहा था, तो परेशानियां बढ़ी इस बात को लेकर कि क्या ये कॉलेजियम के जज जो हैं आपस में एक दूसरे की पोल ऐसे ही खोलते रहेंगे। कुछ न कुछ तो इंटरेस्ट है जो अपॉइंटमेंट को लेकर इतना सारा विवाद के बावजूद ये लोग चाहते हैं कि जजों की नियुक्ति का अधिकार हमारे पास ही रहे, कोई ना कोई इंटरेस्ट नहीं रहेगा तो फिर हर जगह पर जैसे नियुक्तियां होती है, जैसे लोअर जुडिशियरी के लिए कंपिटिटिव एग्जाम होते हैं, वैसे ही अपर जुडिशियरी के लिए भी जो सरकार ने निर्धारित किए थे कि उसी तरीके से कंपटीशन होगा, सामान्य लोगों को भी मौका मिलेगा, न कि बड़े-बड़े नाम को देखकर आप जजशिप ऑफर करें और उन्हें जज बना दिए जाएं, क्योंकि वो और उनके परिवार के कोई न कोई व्यक्ति।
हाई कोर्ट का जज रहा हो, सुप्रीम कोर्ट का जज रहा हो या फिर एडवोकेट जनरल रहा हो, ये सबसे ज्यादा परिवारवाद चल रहा है हायर जुडिशियरी में और इसलिए कॉलेजियम को पकड़कर ये लोग रखना चाहते हैं। इनका इंटरेस्ट इसी बात को लेकर है कि अगर हम जिस जज को नियुक्त कर रहे हैं वही जज बाद में हमारे बेटे को जज बनाएंगे और यह परंपरा चल रही है। आप पिछले 50 सालों का इतिहास देखिए, जिसमें 30 साल पहले जो सुप्रीम कोर्ट के जज थे उनके बेटे आज सुप्रीम कोर्ट में जज हो गए हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो जज थे उनके बेटे 20 साल बाद जज हो गए हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने जिनकी नियुक्ति की थी वो इस एहसान के साथ हैं कि अब उनके बेटे जब वकालत की पढ़ाई पढ़ के आएंगे, यहां पर प्रैक्टिस करेंगे और मिनिमम क्राइटेरिया जो है 7 साल अगर वो हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस कर लिए तो उसके बाद वो जजशिप के लिए तैयार हो जाएंगे और हम अपने पुराने एहसान का बदला चुकाने के लिए उनके परिवार के किसी व्यक्ति को जज बनाएं। ये परंपरा चल रही है और इसी पर विवाद अब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों के बीच जो हुआ है उसमें अब यह जरूरी हो गया है कि फिर से एनजेएसी लाया जाना चाहिए, कॉलेजियम को खत्म किया जाना चाहिए। जब तक ये कॉलेजियम व्यवस्था रहेगा, जज साहब का वर्चस्व ऐसा ही रहेगा, एक दूसरे को अपॉइंट करेंगे, परिवारवाद हावी रहेगा और फिर ये फैसलों में भी इंडिकेट होगा कि उनकी विचारधाराएं जो है उसी विचारधारा के आधार पर ये फैसले देंगे। बेल का खेल चलेगा, सेटिंग ऐसे होती रहेगी, क्योंकि बड़े-बड़े वकील और जज एक दूसरे के साथ जिनका बैठना उठना होता है, उन दोनों के बीच संबंध ऐसे होते हैं कि वो फिर नियम कानून की धज्जियां उड़ाई जाती है, जैसा इन दिनों देखा जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट पहुंचो, बेल लेकर बाहर आओ और फिर ये करप्शन और बेल के खेल में सब लोग ऐसे शामिल हो जाते हैं कि सिस्टम के ऊपर से भरोसा उठ जाता है। और इसलिए सरकार अब नई व्यवस्था यानी कि जुडिशियल रिफॉर्म की तैयारी कर रही है कि ऊपर से नीचे तक जब तक जुडिशियरी व्यवस्था में परिवर्तन नहीं करेंगे तब तक ये सिस्टम चेंज नहीं हो सकता है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।